हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Winsome reader में, जहां आप देख सकते हैं कंप्लीट book summary. आज मैं एक नई book summary लाया हूं जो Robert Kiyosaki की book Rich dad poor dad पर आधारित है। लेखक ने इस बुक को 10 चैप्टर में लिखा है। मैं ये 10 चैप्टर आपको दो वीडियो में कवर करूंगा ताकि वीडियो लंबा ना हो और आप बोर भी ना हो। इस किताब में लेखक हमें बताते हैं कि समाज के लोग, हमारे माता पिता किस तरह से हमें धन के बारे में बताते हैं। हमारे माता पिता, समाज के लोग जो हमें धन के बारे में बताते हैं, वैसे ही हमारी खुद की सोच भी बन जाती है और वही सोच हमें जीवन भर प्रभावित करती रहती है। लेखक बताते हैं कि उनके दो पिता थे, एक जो कि उनके असली पिता थे जिनको वो पुअर डैड कहते थे, जो कि बहुत पढ़े लिखे थे। उन्होंने बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटी में अपनी पढ़ाई की थी, उनके पास पीएचडी की डिग्री थी, उनको कई बार पढ़ाई के लिए स्कॉलरशिप भी मिली थी। उनके दूसरे पिता जिन्हें वो रिच डैड कहते हैं, जो कि वो उनके बचपन के दोस्त के पिता थे, जो केवल आठवीं तक पढ़े थे, फिर भी वो मिलियनर थे। उनके दोनों पिता अपने अपने फील्ड में अच्छे थे और अच्छे पैसे कमाते थे। उनके पुअर डैड असल में गरीब नहीं थे, उन्होंने बड़ी बड़ी कंपनियों के लिए काम किया और अच्छा पैसा कमाया, लेकिन वो ज़्यादा अमीर न बन सके। उनका कोई अपना बिजनेस नहीं था और वो हमेशा दूसरों के लिए काम करते थे। दूसरी ओर उनके रिच डैड सिर्फ आठवीं पास थे, जिनको खुद का बिजनेस था और बहुत सी लोग उनके लिए काम करते थे। लेखक कहते हैं, कोई व्यक्ति जीवन में कितना धन कमाएगा और कितना सफल होगा, ये सब उसके खर्च करने और निवेश करने की आदतों पर निर्भर करता है। लोग पैसा खर्च करने की आदत अपने माता पिता से सीखते हैं। यही कारण है कि गरीब लोग पैसा खर्च करने की आदत को बदल नहीं पाते और कभी अमीर नहीं बन पाते। Chapter one, the rich don't work for money. अमीर लोग पैसे के लिए काम नहीं करते। दुनिया में सभी लोग अमीर होना चाहते हैं पर हो नहीं पाते, क्योंकि वो बिजनेस करने के लिए ज़रूरी रिस्क नहीं लेते, यानी जोखिम नहीं उठाते। बिजनेस करने के लिए, अमीर बनने के लिए जोखिम उठाना ज़रूरी है। मिडिल क्लास लोग जोखिम उठाने से डरते हैं, इसलिए ना तो कभी वो बिजनेस करते हैं और ना ही कभी अमीर बनते हैं। अमीर लोग कभी जोखिम उठाने से नहीं डरते और वो पैसा कमाने के लिए ज़रूरी रिस्क लेते हैं। ऐसा ही नहीं कि अमीर लोग की जीवन में कभी मुश्किलें नहीं आती। कई बार अमीर लोग के बिजनेस अच्छे नहीं चलते, लेकिन ऐसी परिस्थितियों में वो हिम्मत नहीं हारते और अपनी गलतियों से सीखते हैं। ज़्यादातर लोग विपरीत परिस्थितियों में हिम्मत हार जाते हैं और अपने बिजनेस को बंद कर देते हैं। लेखक Robert Kiyosaki कहते हैं, हमें बिजनेस में सोच समझकर बिना देर किए फैसला लेना चाहिए। लेखक के रिच डैड ने लेखक को सिखाया कि किस तरह आम लोग जीवन भर ऐसी नौकरियां करते हैं जिन्हें वो पसंद नहीं करते और ऐसे लोग कभी बिजनेस शुरू करने की हिम्मत ही नहीं करते। रिच डैड ने उन्हें समझाया कि फॉर्मल एजुकेशन नहीं बल्कि तुम्हारा तजुर्बा तुम्हारे काम आएगा और वही तुम्हारा सबसे अच्छा टीचर होगा। ऐसी बहुत कम लोग होंगे जो अमीर बनने का सपना देखते हैं और उसके लिए शुरू से अंत तक की योजना बनाकर अपना बिजनेस शुरू करते हैं। ऐसे लोग सिर्फ पैसा कमाने के लिए बिजनेस नहीं करते, वे लोगों को लंबे समय के लिए कोई अच्छा प्रोडक्ट या सर्विस देते हैं जिसके बदले में उन्हें पैसा मिलता है। Chapter two, the poor and middle class work for money but rich make money work for them. गरीब और मध्यम वर्ग के लोग पैसा कमाने के लिए काम करते हैं, लेकिन अमीर लोगों के लिए उनका पैसा उनके लिए काम करता है। गरीब और मध्यम वर्ग के लोग अपने धन का सही तरह प्रबंधन यानी मैनेजमेंट करना नहीं जानते, इस वजह से वो अमीर नहीं बन पाते। वो किसी भी काम का रिजल्ट उसी वक्त चाहते हैं। वो कोई काम करते हैं तो वो पैसा कमाने के लिए इंतज़ार नहीं कर सकते, जबकि ज़्यादातर बिजनेस में ऐसा ही होता है। वो जितना पैसा कमाते हैं ज़्यादातर वे उन्हें खर्च कर देते हैं। अगर वो कुछ पैसा बचा भी लेते हैं तो वे म्यूचुअल फंड जैसी योजना में निवेश करते हैं, जिसमें उन्हें धन का घाटा होने का डर रहता है। अगर किसी गरीब या मध्यम वर्ग के व्यक्ति को अपने वेतन से अधिक पैसा मिल मिलता है तो वे जल्द ही कुछ न कुछ खरीद लेते हैं। ज़्यादातर लोग अपने घर का सामान खरीद लेते हैं। अगर कहीं से बड़ी रकम मिल जाए तो गाड़ी या मकान खरीद लेते हैं। ऐसे करने से उनका लिविंग स्टैंडर्ड तो बढ़ जाता है, लेकिन साथ ही साथ उनके खर्चे भी बढ़ जाते हैं। खर्च बढ़ने से उनके पास इन्वेस्टमेंट के लिए पैसा नहीं बचता। और लेखक रॉबर्ट कियोसाकी कहते हैं कि बिना निवेश किए हुए कोई भी व्यक्ति अमीर नहीं बन सकता। गरीब और मध्यम वर्ग के लोग जीवन भर नौकरियाँ करते हैं और अपने बच्चों को भी पढ़ा लिखा कर नौकरी करने की ही सलाह देते हैं। लेखक ने ऐसे लोगों को द रैट रेस का नाम दिया है। अमीर बनने के लिए व्यक्ति को बहुत कुछ सीखना पड़ता है, खास तौर पर बिजनेस और धन के बारे में। अमीर लोग बिजनेस में सक्रिय होकर काम करते हैं और जोखिम उठाने से नहीं डरते हैं। वे अपने पैसे को ऐसी ही बिजनेस में निवेश करते हैं जिनमें उन्हें आने वाले समय में ज़्यादा मुनाफा हो। बिजनेस में पैसा निवेश करने के बाद वो उसी बिजनेस से पैसा कमाते हैं। कुछ लोग कई योजनाओं में अपना पैसा इन्वेस्ट करते हैं, इस तरह से उनका पैसा उनके लिए काम करता है। अमीर लोग पैसे से पैसा कमाना जानते हैं, इसलिए उनका धन उनके लिए काम करता है। Chapter three, why teach financial literacy. अमीर बनने के लिए बदलती हुई आर्थिक परिस्थितियों के अनुसार अपने आप को बदलना जरूरी है। हमें धन कमाने के लिए आर्थिक शिक्षा लेनी चाहिए, क्योंकि ये स्कूलों में नहीं मिलती। आर्थिक शिक्षा में अकाउंटिंग एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है। अमीर बनने के लिए आपको संपत्ति और देनदारी में फ़र्क को समझना होगा। आपको अपनी रिसोर्स को यानी संपत्ति प्राप्त करने के लिए इस्तेमाल करना चाहिए, न कि देनदारी। गरीब और मध्यम वर्ग के लोगों को संपत्ति और देनदारी में फ़र्क नहीं हो, पता होता और वो देनदारी को संपत्ति समझकर खरीद लेते हैं। अमीर लोग ऐसी गलती कभी नहीं करते क्योंकि वो संपत्ति और देनदारी में फ़र्क जानते हैं। संपत्ति वह है जो आपकी अपनी है, जिसे आप धन कमाने के लिए उपयोग करते हैं। देनदारी का मतलब है कोई ऐसी चीज़ जिसको खरीदने के बाद हमारे ऊपर उसके पैसे देने की जिम्मेदारी होती है। आर्थिक शिक्षा में दो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं जो हर उस व्यक्ति को पता होना चाहिए जो अमीर बनना चाहता है। पहला, प्रॉफिट लॉस शीट आपकी आय और खर्चे की सूची होती है।
उसके खर्चे के बाद बचने वाले धन की गणना की जाती है। दूसरा, बैलेंस शीट। बैलेंस शीट आपकी संपत्ति और देनदारी की सूची होती है, जिसमें कुल मूल्य की गणना की जाती है। गरीब और मध्यम वर्ग की सबसे बड़ी समस्या ये है कि उनके खर्चे और देनदारी की सूची उनकी आय और संपत्ति से अधिक होती है। ज़्यादा धन उनकी आर्थिक परिस्थितियों को सुलझा नहीं सकता। जैसे जैसे किसी व्यक्ति की आय बढ़ती है तो उसका भरने वाला टैक्स भी बढ़ता जाता है और इस बात को गरीब और मध्यम वर्ग के लोग नज़रअंदाज करते हैं। घर और प्रॉपर्टी में लेखक ने कुछ चीज़ें बताई हैं जो हमें ज़रूर जाननी चाहिए। पहला, ज़्यादातर लोग लोन लेकर घर खरीदते हैं, जो कि एक बहुत बड़ी देनदारी होती है। अगर कोई व्यक्ति घर खरीदने के लिए तीस साल का लोन लेता है तो उस लोन उनके ख़त्म होने से पहले ही एक नया घर खरीद लेता है। अब उसे नए घर का लोन अगले तीस साल तक चुकाना पड़ता है। नया घर जिसे लोग अपनी संपत्ति समझते हैं, दरअसल लोन के रूप में वह घर आपकी देनदारी है। दूसरा, प्रॉपर्टी टैक्स आपको भरना ही पड़ता है, चाहे आपने लोन का घर खरीदा हो या बिना लोन का। होम लोन पूरा चुकाने के बाद आपको प्रॉपर्टी लोन चुकाना ही पड़ता है। तीसरा, प्रॉपर्टी की कीमत कम भी हो सकती है और उसके साथ आपकी संपत्ति की कीमत भी कम हो जाती है। घर में और प्रॉपर्टी में निवेश किया हुआ धन और किसी ज़्यादा मुनाफे वाले योजना में निवेश नहीं किया जा सकता। लेखक रॉबर्ट कियोसाकी ने रेंटल स्टेट में निवेश कर करके बहुत सा धन कमाया था। इसका मतलब है कि किसी प्रॉपर्टी को किराए पे देना और किराए के रूप में उससे धन कमाना। घर संपत्ति हो सकता है अगर वो आपको किराए के रूप में उसकी देखरेख और टैक्स के खर्चे से ज़्यादा पैसा देता है या समय के साथ उसकी कीमत बढ़ती जाती है। Long term strategy that will lead to wealth. यहाँ लेखक बताते हैं लॉन्ग टर्म का मतलब है लंबे समय तक चलने वाली योजना। अपने जीवन के शुरुआती दौर में, यानी जब आप धन कमाना शुरू करते हैं तो आपका धन और समय संपत्ति खरीदने में निवेश करें। अपना धन और संपत्ति देनदारियों में निवेश ना करें। उसके बाद उस संपत्ति से धन कमाना शुरू करें और ज़्यादातर मुनाफे को संपत्ति खरीदने में निवेश करें। जब आप बहुत सारी संपत्तियाँ खरीद लेंगे तो आप उस मुनाफे से अच्छा जीवन जीने के लिए अब कुछ देनदारियाँ खरीद सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा मुनाफा मिले तो आप उस मुनाफे को सोच समझकर अधिक जोखिम वाले कार्य में निवेश कर सकते हैं, क्योंकि अधिक जोखिम वाले निवेश में मुनाफा भी अधिक होता है। Chapter four, mind your own business. आपका बिजनेस, जिसे आप नौकरी भी कहते हैं, आपके बिजनेस से बिल्कुल अलग है। आपको कभी भी अपनी आर्थिक सुरक्षा के लिए नौकरी पर निर्भर नहीं रहना चाहिए। आपको बिजनेस करना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा संपत्ति बनानी चाहिए। किसी भी व्यक्ति की आर्थिक समस्याएं उसके जीवन भर दूर दूसरों के लिए काम करने का नतीजा है। इसलिए गरीब और मध्यम वर्ग के लोगों के पास अपने जीवन के आखिरी समय में कुछ नहीं होता। गरीब लोगों के पास कोई संपत्ति नहीं होती, केवल देनदारियां होती हैं। मिडिल क्लास लोगों के पास थोड़ी सी संपत्ति होती है और बहुत सी देनदारियाँ जिन्हें वो संपत्ति समझते हैं, जैसे कि लोन पर खरीदा हुआ घर और घर का सामान। हमें अपने जीवन में जितनी हो सके उतनी संपत्ति खरीदनी चाहिए, जैसी कि प्रॉपर्टी और घर जिसे हम धन कमाने के लिए इस्तेमाल कर सकें। लेखक के रिच डैड ने उन्हें समझाया कि असली संपत्ति वही है जिससे आप पैसा कमा सकें, जैसे कि stocks, bonds, mutual fund, real estate property, copyrights, books, musics वगैरह। आप इनमें से कोई भी संपत्ति खरीद सकते हैं और आपको पसंद हो, जैसे कि लेखक को रियल एस्टेट प्रॉपर्टी खरीदना पसंद था, इसलिए उन्होंने बहुत सी प्रॉपर्टी खरीदी और उन्हें किराए पे दिया। अच्छा बिजनेसमैन वही होता है जो भावनाओं में ना बहकर सोच समझकर फैसला लेता है। लेखक ने अपनी किसी भी प्रॉपर्टी के लिए अपने दिल में कोई भावनात्मक विचार नहीं रखे थे। वे हमेशा नई प्रॉपर्टी को खोजते रहते और पुरानी प्रॉपर्टी बेचकर नई खरीदते थे, जिससे वे ज़्यादा पैसा कमा सकें। किसी भी बिजनेस में कामयाब होने के लिए जोखिम उठाना पड़ता है और कड़ी मेहनत भी करनी पड़ती है। ज़्यादातर लोग के बिजनेस पहले वर्ष में ही असफल हो जाते हैं, क्योंकि वे बिजनेस की शुरुआत में ही कुछ गलतियाँ करते हैं और उनमें अपने बिजनेस को लंबे समय तक चलाने की एबिलिटी नहीं होती। हमें किसी भी बिजनेस को शुरू करने से पहले उसे लंबे समय तक चलाने की योजना बनानी चाहिए, जैसे कि लेखक ने अपने रियल एस्टेट बिजनेस में किया। हमें बिजनेस में रिस्क से नहीं डरना चाहिए और उसको चलाने के लिए उसकी पूरी जानकारी हासिल करनी चाहिए और लंबी समय की योजना बनानी चाहिए। अगर आप कोई बिजनेस करना चाहते हैं और आपके पास उसकी जानकारी नहीं है तो आपको उसकी जानकारी हासिल करनी चाहिए, जिसके लिए उन लोगों की मदद लेनी चाहिए जो लंबे समय से उस बिजनेस को सफलपूर्वक कर रहे हैं। ऐसा करने से जोखिम कम हो जाता है और बिजनेस से सफलता होने के चांस बढ़ जाते हैं। अगर आपको हमारी वीडियोस पसंद आती हैं तो लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करें। Chapter five, the history of taxes and the power of corporations. Taxes की शुरुआत तब हुई जब लोगों को ये सिखाया गया कि अमीर लोगों को ज़्यादा पैसा कमाने का जुर्माना भरना चाहिए। टैक्स का मतलब ये था कि जो भी व्यक्ति ज़्यादा पैसा कमाएगा वो जुर्माने के तौर पर सरकार को अपना कुछ हिस्सा देगा। टैक्सेस को अमीर लोगों के लिए बनाया गया था, बाद में उसे मध्यम वर्ग के लोगों के लिए भी लागू कर दिया गया। शुरू में गरीब लोगों ने और मध्यम वर्गीय लोगों ने इसका सहयोग किया। आज मध्यम वर्गीय लोग सबसे अधिक टैक्स देते हैं और अमीर लोग सबसे कम टैक्स देते हैं, क्योंकि अमीर लोग टैक्स बचाने के बहुत से तरीके जानते हैं। कॉरपोरेशन टैक्स हमेशा इनकम टैक्स से कम होता है, इसलिए अमीर लोग अपना धन कॉरपोरेशन में निवेश करते हैं। कॉरपोरेशन को टैक्स के लिए कई तरह की छूट मिलती है। लेखक के रिच डैड कहते हैं कि अमीर लोग गरीब और मध्यम वर्ग से ज़्यादा प्रभावशाली होते हैं और ज़्यादा मेहनत करते हैं, इसलिए वो बिजनेस कर पाते हैं।
उनसे ज़्यादा पैसा कमाते हैं। इसलिए रिच डैड कहते हैं कि अमीर लोगों को ज़्यादा इनकम टैक्स लगाना गलत है। देश की अर्थव्यवस्था में जो भी परिवर्तन होते हैं, अमीर लोग अपने आप को उनके मुताबिक बदल लेते हैं। वे मेहनत करके पैसा कमाते हैं, इसलिए वे सरकार को टैक्स से बचने के लिए नए नए तरीके खोज लेते हैं। लेखक कहते हैं कि अगर आप भी अमीर बनना चाहते हैं तो आपको भी अपने देश की टैक्स प्रणाली को समझना होगा और टैक्स बचाने के नए नए तरीके खोजने होंगे। Chapter six, the rich invent money. एक चीज़ जो हमें सफल होने से रोकती है वह है हमारे खुद पे विश्वास ना होना। ज़्यादातर लोग जीवन में कोई अच्छा मौका मिलने का या किस्मत के साथ देने का इंतज़ार करते हैं, जबकि अमीर लोग बिजनेस करके और धन कमाने के मौके खुद खोजते हैं। इस दुनिया में बुद्धिमान नहीं बल्कि साहसी व्यक्ति आगे बढ़ता है। साहसी व्यक्ति बिजनेस में निवेश करने और जोखिम उठाने से नहीं डरता है। अगर आप अमीर होना चाहते हैं तो बुद्धि के होने से ज़्यादा जरूरी होता है हिम्मत का होना। मैं यह नहीं कह रहा कि कोई मूर्ख व्यक्ति बिजनेस कर सकता है। बिजनेस करने के लिए बुद्धि का होना भी बहुत ज़रूरी है और ज़्यादा ज़रूरत है जोखिम उठाने की हिम्मत और कुछ बड़ा करने की चाहत। अगर आप जीवन में बड़ा नहीं सोचते और जोखिम नहीं उठाते तो आप जीवन भर ऐसी चीज़ों का इंतज़ार करते रहेंगे जो कभी नहीं होंगी। अमीर बनने के लिए आपको पता होना चाहिए कि आर्थिक स्थितियाँ कैसे बदल रही हैं और अपने आप को उसके मुताबिक कैसे ढालना या बदलना है। गरीब और मध्यम वर्ग के लोग सिर्फ एक ही नौकरी करते रह जाते हैं। अपने जीवन भर वो नए नए मौके नहीं खोजते हैं पैसा कमाने के लिए। अमीर लोग हमेशा नए नए मौके खुद खोजते हैं। एक अच्छा बिजनेसमैन हमेशा अपने लिए नया मौका तलाश लेता है और नए बिजनेस करने को तैयार रहता है। जब आप अमीर बनने के लिए कोई बिजनेस करते हैं तो आप धीरे धीरे अमीर बनते रहते हैं। वैसे ही जैसे आप अमीर बनते हैं तो आपका मेल जोल अमीर लोगों से बढ़ता, बढ़ने लगता है। आपको पैसा कमाने के और बिजनेस करने के और बेहतर मौके मिलते हैं। कुछ बिजनेस के मौके जोखिम भरे होते हैं, लेकिन जिन कार्यों में जोखिम ज़्यादा होता है उनमें मुनाफा भी बड़ा होता है। अगर आप अमीर हैं तो आपके पास जोखिम उठाने के लिए पैसा रहता है। अगर आपको किसी नए बिजनेस में घाटा भी हो जाए तो उससे आपकी और आपकी परिवार की रोज़मर्रा की ज़िंदगी प्रभावित नहीं होगी। जैसे कि लेखक का रियल इस्टेट का बहुत बड़ा बिजनेस है। बिजनेस से होने वाले मुनाफे से वो अपने परिवार के रोज़मर्रा के खर्चे पूरे करते हैं। खर्चों के बाद जो धन बचता है वो जोखिम भरे स्टॉक मार्केट में निवेश करते हैं। कई बार उन्हें स्टॉक मार्केट में घाटा घाटा होता है, लेकिन उससे उनके परिवार के खर्चे प्रभावित नहीं होते। तो अब मुझे उम्मीद है कि आप इसे अच्छे से समझ रहे होंगे। अब मिलते हैं इसके अगले पार्ट में। तब तक keep learning, keep growing and keep smiling.